Hello plus one class. तो कल हमने अपने टॉपिक में किया था वीबी थ्योरी। आज हम अपने टॉपिक में वीबी थ्योरी को अप्लाई करते हैं H2 positive molecule के ऊपर। तो क्या H2 positive molecule stable होगा या बनेगा या नहीं बनेगा? तो चलो अप्लाई करते हैं। तो H2 जो पॉजिटिव मॉलिक्यूल या आयंस जो होगा उसके अंदर हम बात करें दो हाइड्रोजन एटम होंगे, एक के पास एक इलेक्ट्रॉन होगा, दूसरे के पास इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, जिसकी वजह से उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो in H2 positive there are HA and HB, HA atom, एक HA atom होगा जिसमें Na उसका न्यूक्लियस होगा और EA उसका इलेक्ट्रॉन होगा। A यहाँ सिंबल दिया गया है कि कौन सा एटम है। और दूसरा होगा हमारा HB positive ion which contain the only the HB nucleus, जिसके पास केवल HB nucleus होगा। अब इन दोनों के बीच में बात करें कि अट्रैक्टिव फोर्स और रिपल्सिव फोर्स के बारे में। अगर अट्रैक्टिव फोर्स ज्यादा होगा रिपल्सिव से तो फॉर्म होगा आयंस, नहीं तो नहीं होगा। तो अट्रैक्टिव फोर्स होगा बिटवीन the EA, इसके इलेक्ट्रॉन और इसके न्यूक्लियस के बीच में। इसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है, न्यूक्लियस है, तो यहाँ कोई अट्रैक्शन और नहीं होगा, बस केवल एक ही अट्रैक्शन पार्ट होगा between the EA and NB। Repulsive force होगा इसके न्यूक्लियस और इसके न्यूक्लियस के बीच में। तो यहाँ रिपल्सिव फोर्स आ गया between the Na and NB। अब यहाँ देखें, जैसे इलेक्ट्रॉन यहाँ घूमते हुए रहता है तो न्यूक्लियस से उससे नजदीकी ज्यादा रहेगी, अट्रैक्टिव फोर्स ज्यादा रहेगा। तो attractive force is greater than the repulsive force due to the H2 positive is the formed. तो अट्रैक्टिव फोर्स ज्यादा रहेगा रिपल्सिव से, इसलिए ये बनेगा। आगे हम अगला केस हम बात करते हैं in case of the helium molecule के बारे में। He2 He2 molecule बनेगा या नहीं बनेगा। तो चलो हम यहां पर बात करते हैं। दो हीलियम के एटम लेते हैं, एक को नाम दिया HEA and दूसरे को नाम दिया HEB। जो दोनों के न्यूक्लियस रहेंगे, ए का न्यूक्लियस Na, B का न्यूक्लियस Nb, और ए के इलेक्ट्रॉन EA1 और EA2 और बी के इलेक्ट्रॉन EB1 and EB2। अब यहां पर इनके अट्रैक्टिव फोर्स के बारे में बात करते हैं तो देखें इसके दोनों इलेक्ट्रॉनों को इसका न्यूक्लियस अट्रैक्ट करेगा। तो मतलब यहां देखें हमने क्या क्या रिप्रेजेंट किया है, Na को अट्रैक्ट कर रहा है, Na attract करेगा EB1 और EB2 को, Na ने अट्रैक्ट किया EA1 और EB2, दो अट्रैक्टिव फोर्स हो गए यहां पर। और यहां पर हम बात करें उसी प्रकार हमारे पास NB attract करेगा EA1 को भी और EA2 को भी, दो दो चार अट्रैक्टिव फोर्स हो गए, इतने ही हमारे अट्रैक्टिव फोर्स बनेंगे। अब रिपल्सिव फोर्स के बारे में हम देखते हैं तो रिपल्सिव किस किस के बीच में, न्यूक्लियस और न्यूक्लियस, दोनों के न्यूक्लियस के बीच में पॉजिटिव चार्ज होता है, positive positive repel each other, और दोनों के EA1 और EB1 के बीच में, EA1 और EB2 के बीच में।
E A two and E B one के बीच में और E A two and E B two के बीच में। ये पांच केस होंगे हमारे रिपल्सिव के। चार तो इलेक्ट्रॉनों के केस हो गए हैं और एक न्यूक्लियस का केस हो गया है। तो इसका मतलब देखें चार अट्रैक्टिव केस, पांच रिपल्सिव केस। डायरेक्ट दिख रहा है कि यहां पर क्या है, repulsive force is greater than the attractive force. इसका मतलब He2 नहीं बनेगा, it will be the not formed. तो हम पहले भी बात कर चुके हैं कोवलेंट बॉन्ड के बारे में। अगला जो हमारा टॉपिक है कोवलेंट बॉन्ड। तो हमने वहां पर बताया था कि ऐसे बॉन्ड जो अपने शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनते हैं हमने कोवलेंट बॉन्ड कहते हैं। वहां पर हमने इनके टाइप के बारे में बताया था कि सिग्मा बॉन्ड, पाई बॉन्ड और डेटिव बॉन्ड। यहाँ थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करते हैं सिग्मा बॉन्ड कौन सा होगा, यानी जो एटम के ऑर्बिटल होते हैं, एटम के ऑर्बिटल हो गए हैं एस पी डी एफ, यानी ऐसे बॉन्ड जो एंड टू एंड ओवरलैपिंग से बनते हैं, जैसे कि एस और एस की ओवरलैपिंग हुई है, पी और एस की ओवरलैपिंग हुई है, पी और पी की एंड टू एंड ओवरलैपिंग हो, पार्शियल ओवरलैपिंग हो, तो जिस बने उसे हम कहते हैं यहां पर सिग्मा बॉन्ड। सिग्मा बॉन्ड जो बनते हैं S S, S P, P P, इनकी ओवरलैपिंग से हमारे पास सिग्मा बॉन्ड बनते हैं। आगे हम अगले नेक्स्ट वीडियो में हम पाई बॉन्ड के बारे में बात करेंगे, डेटिव बॉन्ड के बारे में बात करेंगे और सिग्मा और पाई में स्ट्रॉन्ग कौन रहेगा इनके ऊपर बात करेंगे। सिग्मा और पाई को पहचाने कैसे, डेटिव को कैसे पहचाने, तो हम इनके बारे में डिस्कशन करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में।